हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। वीडियो बहुत ही शॉर्ट प्रिसाइज रखी जाएगी ताकि आपका समय भी कम लगे और सभी जानकारी आपको जो है मिल सके। इस वीडियो का मकसद ही यही है। मैं आप लोगों को बता दूं, जो लोग भी टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं अभी तक, मैं टेलीग्राम से जुड़ने के लिए इसलिए बोल रहा हूं, पीडीएफ वगैरह जो भी प्रूफ है वो आपको वहां पे टेलीग्राम पे मिल जाएगा। और अगर कोई वीडियो भी बनाना चाहता है तो वहां से मटेरियल को अवेलेबल कर सकता है और यूट्यूब पे वीडियो बना सकता है, खुद से भी अपनी राय को रख सकता है। तो टेलीग्राम पर जुड़ जाइए। वहाँ लगभग लगभग मैं बता रहा हूँ, शायद वीडियो जब तक आप देखोगे हो सकता है कि बारह हज़ार जो लोग हैं, एक्चुअली ये लोग नहीं है, ये इस फैमिली का हिस्सा है। तो आप भी जो है हमारे टेलीग्राम पे जुड़ सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में दे दिया गया है। एक और बात जो आप लोगों को बतानी है, शेयर करनी है, जो लोग भी JTET की तैयारी कर रहे हैं ना, उन लोगों के लिए खबर है, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है उसका सॉल्यूशन भी मैंने करा रखा है। उसके लिए जो है प्लेलिस्ट अलग से बना रखी है, उसे जाकर आप देख सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं। दूसरी बात, सिलेबस मैंने वन टू फाइव का बना दिया है, वो आप देख सकते हो। अब बोलोगे सिलेबस तो आया नहीं है तो आप बना कहाँ से दिए हो? तो देखिए, पिछले 2016 के अकॉर्डिंगली जो सिलेबस था वो मैंने आपके साथ साझा कर दी है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं आचार संहिता, विधानसभा चुनाव और 3 सितंबर को सुनु, जो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई है उस पर क्या रिजल्ट आ सकता है और क्या अक्टूबर में जो है बहाली हो सकती है अथवा नहीं। इसी तीन मुद्दे पे जो है हम लोग इस वीडियो में चर्चा करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे। एक्चुअली तीन नहीं, एक और मुद्दा है जो सबसे इंपॉर्टेंट है। इससे जो है जेएसएससी के जो इंटेंशन है, इनके जो तरीके हैं कामकाज करने के, उस पर भी सवालिया निशान जो है आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आप पहली बार चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करेंगे आचार संहिता की। तो देखिए, आचार संहिता जो है झारखंड में अभी नहीं लगा है। अभी जो है जम्मू कश्मीर में चुनाव और हरियाणा की जो है अनाउंसमेंट की गई है। तो जम्मू एंड कश्मीर से के चुनाव से हम लोगों का कोई लेना देना नहीं है। एक्चुअली भारत के लोग हैं तो हमें हर चुनाव पे जो है नज़र बनाए रखनी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अभी फिलहाल के लिए जो है आचार संहिता नहीं लगने वाली है, यानी कि सरकार के पास कामकाज करने का जो है तरीका है। अब आगे देखिए, विधानसभा चुनाव की बात कर लेते हैं। तो देखिए, विधानसभा का चुनाव जो है तय समय पे होगा। जैसे कि कयास लगाए जा रहे थे कि समय से पहले ही चुनाव हो जाएंगे, तो नहीं, ऐसा नहीं है। समय पे ही जो है एग्जाम, सॉरी, जो एक्चुअली नेताओं का जो एग्जाम है वो समय पे ही होगा। भले जो झारखंडी के लोग हैं, झारखंड के निवास करने वाले लोग हैं, झारखंड में निवास करने वाले लोग हैं, उनका चुनाव और जो चुनाव तो सही समय पे हो रहा है, बट एग्जामिनेशन जो है सही समय पे कंडक्ट नहीं कराए जा रहे हैं, खास करके सीजल वाला एग्जाम आपको पता ही होगा। अब देखिए, 3 सितंबर को ये सबसे बड़ा डी डे है। जी हाँ, इंग्लिश में एक वर्ड है डी डे। अब नीचे कमेंट करके आप लोग बताएंगे डी डे का क्या मतलब होता है। एक मूवी भी आई थी डी डे। अब लोग अब लोग जो है इंग्लिश सभी का ऑब्वियसली कॉमन रहने वाला है, तो आप नीचे कमेंट करके बताइएगा डी डे का क्या मतलब होता है। तो डी डे है हम लोगों के लिए 3 सितंबर को सुप्रीम कोर्ट के सुनवाई में जो है बहुत कुछ डिसाइड हो जाएगा। लेकिन मैंने जैसा पहले भी बहुत सारे वीडियोस में कहा है कि आप जो है बहुत खुश मत हो जाएं कि 3 सितंबर को आपका जो है ये जो सुप्रीम कोर्ट की ओर से सुनवाई है, फाइनल रिजल्ट यहाँ पे जो है जारी कर दिया जाएगा। या फिर अगर हाँ, एक और बात है, देखो मैं ना कोई कोर्ट का वकील हूँ नहीं या फिर सुप्रीम कोर्ट में मैंने काम नहीं किया कि आपको चीज़ें बता सकूँ, लेकिन मैंने जिस तरह से कोर्ट को फॉलो किया है, सुप्रीम कोर्ट को फॉलो किया है, खास करके एजुकेशन के मामले में, देखिए चार साल से वीडियो बना रहा हूँ तो मुझे इतनी जो है समझ बढ़ चुकी है मेरी कोर्ट के मामले में कि सुप्रीम कोर्ट बिना सोचे समझे कोई भी फैसला नहीं देती है। ये समय लेती है, ये टाइम कंज्यूम करती है और चीज़ों को बिल्कुल थ्री डी डायमेंशन में देखती है, उसके बाद डिसाइड करती है कि क्या सही और क्या गलत है। तो ऐसे में तीन सितंबर को जो है रिजल्ट आ जाएगा, इसकी कोई संभावना नहीं है। हो सकता है कि तीन सितंबर को जो है सुप्रीम कोर्ट जो है स्टे हटा दे, ये बहुत बड़ी बात है। अगर स्टे हट जाता है तो फिर एक बहुत बड़ी सिचुएशन मानी जाएगी। एक और बात जान लो, अगर स्टे हट जाता है और फिर से JTET का भी एग्जाम हो जाता है, सहायक आचार्य के एग्जाम को भी रिजल्ट को पब्लिश कर दिया जाता है, तो क्या बाद में कोर्ट के निर्णय से प्रभावित होगा? तो देखिए झारखंड में हाई स्कूल अगर आपको याद होगा तो देखिए जो तेरह वाला जो रूल था, तेरह जिला में अलग रूल था, तो उसके कारण जो है उस पर सुप्रीम कोर्ट ने जो है बोला कि ये गलत तरीका है, ये जो है गलत तरीका है। लेकिन जो जॉब कर ले, दो तीन महीने अगर किसी ने जॉब कर ली है तो इतना गारंटी रखो सरकार किसी भी कीमत पे एक बीच का रास्ता निकालेगी, किसी भी कीमत पे वो बीच में जो है जॉब को नहीं, किसी को जो है जॉब से नहीं निकालेगी। इतनी बात जो है श्योरिटी के साथ मैं कह सकता हूँ। अब देखिए बात आती है कि अक्टूबर में बहाली हो जाएगी, तो इस पर देखिए एक प्रश्न चिन्ह है, किसके ऊपर से, तो जेएसएससी के ऊपर से प्रश्न चिन्ह है। मैं अभी आपको एक न्यूज़पेपर की कटिंग दिखा देता हूँ। एक्चुअली कल पंद्रह अगस्त था तो न्यूज़पेपर बंद थे सोलह को, आज फाइनली जो है यहाँ पे रिजल्ट आया हुआ है, I mean newspaper जो है पब्लिश हुआ है। अक्टूबर तक पैंतीस हजार पदों की जो है नियुक्ति साफ हो जाएगी, ऐसा हेमंत सोरेन का जो है पंद्रह अगस्त के भाषण में कहा गया था। इन्होंने जो है झारखंड कर्मचारी चयन आयोग जो है पैंतीस हजार पदों पर जो है नियुक्ति करने के लिए तैयार है। अब देखिए ये जो पैंतीस हजार पद है, इसमें सबसे ज़्यादा जो पद है वो आपको जो है झारखंड में सहायक आचार्य के पद को देखने को मिलेगा। छब्बीस हजार एक पोस्ट पे जो रिक्रूटमेंट आई है, इसी की बात यहाँ पे की जा रही है। अगर सब कुछ बिल्कुल गुड रहा और अकॉर्डिंग टू सरकार या फिर अकॉर्डिंग टू हम लोगों की विश के अकॉर्डिंग रहा, तो अगर स्टे हट जाता है तो ऑब्वियसली छब्बीस हज़ार एक पद पे सरकार जो है बिल्कुल देर नहीं लगाएगी और भर्ती को जारी कर दिया जाएगा। लेकिन देखिए इसमें सबसे बड़ा ऑब्स्टेकल क्या है, जो चीज़ें आई है वो क्या है, वो मैं आपके साथ साझा कर देता हूँ। देखो सबसे बड़ा मुद्दा तो झारखंड में ये है कि यहाँ पे जेएसएससी के कामकाज के तरीके पे देखिए बहुत सारे मुझे मेल मिले हैं कि पेपर वन के लिए एडमिट कार्ड के लिए कोई ईमेल नहीं आया है, किसी का पेपर टू नहीं हो पाया, किसी का पेपर थ्री छूट गया, बहुत सारे लोगों के ये तो सबसे पहले जेएसएससी के ऊपर जो है सवाल है। अब हो सकता है कि बच्चे ने ईमेल नहीं चेक करा हो, हो सकता है कि यहाँ से जेएसएससी से भी चूक हो सकती है, इस पे जो है बात बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर प्रूफ के साथ नहीं है। लेकिन बहुत सारे बच्चे की जो है ये बात रही है कि देखिए पेपर जो है बिल्कुल दो दिन तीन दिन पहले एडमिट कार्ड आता है, टिकट वगैरह कराने में दिक्कत आती है। तो अगर आपने इन समस्याओं से दो चार का सामना किया है तो नीचे कमेंट करके बताओगे आप। अब देखिए जेएसएससी के कामकाज के तरीके पे भी बातचीत कर ली जाती है। तो देखो जेएसएससी के साथ प्रॉब्लम क्या है, जेएसएससी के साथ प्रॉब्लम ये है कि इन्होंने अभी तक जो है आंसर की जारी नहीं करी है, ना ही जो है आंसर की जारी करी है, ना ही रिस्पॉन्स की जारी करी है। तो अब देखो ये दोनों जारी होने के बाद ही जो है रिजल्ट आएगा। लेकिन वो बोलते हैं ना कि झारखंड में कुछ भी पॉसिबल है, झारखंड में कुछ भी पॉसिबल है, बिना रिस्पॉन्स की और आंसर की के भी है आंसर जारी कर सकते हैं। तो खैर इस पे देखिए अब जेएसएससी को चाहिए कि वो फटाफट एटलीस्ट आंसर की तो जारी कर दे। आंसर की जारी कर देने से क्या हो जाएगा कि ये संभावना बढ़ जाएगी कि अक्टूबर में जो है आप एक्सपेक्टेशन बढ़ा सकते हो अपनी, क्योंकि एग्जाम आई मीन जो एग्जाम का रिजल्ट है वो आपको देखने को मिल सकता है। चाहे तो देखो ये जो है ना, ये काम सरकार का नहीं है, ये काम है जेएसएससी का कि ये फटाफट जो है आंसर की जारी कर दे, रिस्पॉन्स की जारी कर दे, बच्चे बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाए कि इनका आंसर यहाँ पे गलत था, यहाँ पे सही था। तब जो है ये जो प्रश्नों का विवाद है, एक्चुअली जो लोग ना कॉन्ट्राडिक्शन कर लेते हैं कि ये सही है ये गलत है, तो वो उन सभी चीज़ों से ओवरकम करना बहुत ज़रूरी है। ओवरकम करना बहुत ज़रूरी है ताकि ओवरकम करने के बाद ना सिर्फ एक ही मुद्दा बचे कि कैसे जो है बहाली हो पाए। तो इन चीज़ों का ध्यान सरकार को रखना होगा और सरकार जेएसएससी पे जो है फटाफट दबाव बना करके जो है रिजल्ट को जारी करने के लिए जो है जेएसएससी को बोले कि आपकी ड्यूटी है कि आप फटाफट जो है रिस्पॉन्स की और आंसर की जारी कर दो, ताकि बच्चे भी मिला पाएँ और बच्चे भी जो है हंड्रेड परसेंट सिक्योर हो जाए ना कि इनका आंसर यहाँ पे गलत है वहाँ पे सही है। और उनको एक सब देखो सबसे बड़ी बात है ना एम्पल ऑफ टाइम, ये बहुत ज़रूरी है, एम्पल ऑफ टाइम का होना बहुत ज़रूरी है। देखो अगर आप लोगों को सटीक समय नहीं दोगे, जैसे सपोज कर लेते हैं कि आपने कहा कि ये जो है गलत है और सबको पता है कि ये आंसर जो है क्या है सही है, तो फिर आई I mean mean, दोनों तरफ से विवाद हो गए। तो इस विवाद का सॉल्यूशन ढूंढने के लिए आप जो है एनसीईआरटी के बुक की ओर जाओगे या फिर आपके पास जो भी स्टडी मटेरियल है वहाँ से जो है आप प्रूफ रखने की कोशिश करोगे कि ये जो आंसर है ये करेक्ट होगा वो करेक्ट नहीं होगा। तो इसके लिए चाहिए क्या, इसके लिए टाइम चाहिए। तो इन टाइम पे जो है काम करने की ज़रूरत है सरकार को फटाफट। अभी देखो वो बोलते हैं ना कि प्रॉब्लम दो तरह के होता है, एक प्रॉब्लम है जिसपे आप कुछ नहीं कर सकते हो, यू कैन डू नथिंग, तो आप जो चुपचाप बैठ जाओ, बैठ जाइए उसमें, time can heal you, time जो है आपको बिल्कुल सही सही रास्ते पे ले आएगा, टाइम आपको चाहिए होता है हील करने के लिए। दूसरा तरीका है कि कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स होते हैं जिन पे आप कुछ कर सकते हो, यू कैन डू समथिंग, तो यही वो वही प्रॉब्लम है जिस पे सरकार कुछ नहीं कर रही है या फिर जेएसएससी कुछ काम नहीं कर रही है। रिस्पॉन्स की और आंसर की सरकार जारी कर सकती है और इस पर जो है सरकार को सुप्रीम जो जेएसएससी के चेयरमैन हैं उनसे पूछना चाहिए कि अध्यक्ष हैं कि आप ये काम क्या कर रहे हो, आपको जो है फटाफट आंसर की जारी करने या फिर रिस्पॉन्स की जारी करने में जो है ध्यान लगाना चाहिए। तो खैर ये बातें थी। अब आपकी जो भी राय है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। ये वीडियो आप देख कहाँ से रहे थे वो भी जरूर बताइएगा। मैं देवघर से आप लोगों के लिए ये वीडियो बना रहा था। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप पहली बार चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.